हेलो दोस्तों, आप welcome to my channel. इससे पिछले वाले वीडियो में हमने Rectangular coordinate को सिलेंडर coordinate में कैसे चेंज करके हम integral कैलकुलेट करते हैं ये देखा था। ये उसी का नेक्स्ट पार्ट है। सब्स्टिट्यूशन तो आपको पता होंगे कैसे करनी है, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Triple integral we we वो रीजन हो गया x square plus y square d x d y d z taken over the region B bounded by the paralleloid z equals to this and z equals to 0। तो हमें यहाँ <clears throat> हमें हमें जो सब्स्टिट्यूशन तो पता है क्या क्या करनी है, लेकिन हम हमारे साथ कंसर्न रहता है बस ये लिमिट्स कैसे लेनी है। लिमिट्स का ही बस एक वो इसमें प्रॉब्लम रहता है। देखिए मैं लिमिट्स के लिए बहुत आसान तरीका बताता हूँ कैसे लेना लिमिट। हमें दे रखा है गिवन है हमें z equals to nine minus x square minus y square, ठीक है। तो x मैं प्लेन बनाता हूं पहले, x y ये z plane. तो एक्स वाई प्लेन में z equals to क्या होगा, अगर ये एक्स वाई प्लेन है तो एक्स वाई प्लेन में z equals to zero होगा, यानी इन एक्स वाई प्लेन क्या होगा z equals to zero, यानी nine zero equals to nine minus x square minus y square. तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को मैं उधर ले गया, x square plus y square is equals to nine. ये क्या है, एक सर्किल जिसकी रेडियस थ्री है और वो कहाँ पर है, सेंटर पे। तो मैं इसको ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे एक सर्किल है, ठीक है। ये सर्किल है, थोड़ा परफेक्ट शेप में नहीं है ये, लेकिन ये सर्किल है, रेडियस जिसकी थ्री है। अगर ये ये यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, थ्री, ठीक है। तो इसके कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे, three comma zero comma zero, यानी वाई जीरो और जेड भी जीरो। नेक्स्ट, अब हमें हमें ये पता चल चुका, लेकिन किसका सिलेंडर, ये सिलेंडर फॉर्म में, तो ये सिलेंडर फॉर्म में है तो किस टाइप का दिखेगा, मैं इसको सिलेंडर की फॉर्म का बनाता हूँ, ये इस टाइप का दिखेगा। अब हमें हमारे जो शेप है उस पर ध्यान दो, ध्यान से देना। तो ये जो सर्किल बन रहा है, सर्किल यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे ये रेडियस इसकी यहाँ से यहाँ तक गई है, आर की वैल्यू हमें पता चल चुकी है, आर जो आ चुका है हमारा कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, जीरो टू थ्री तक, ठीक है। ये रेडियस रहेगी, यहाँ यहाँ पे खींचो या सॉरी ये वाई और एक्सिस है तो ये zero comma three comma zero होगा, एक्स एक्सिस ये वाला तो ये three comma zero comma zero ये होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखो ये जीरो कॉमा थ्री, लेकिन रेडियस क्या रहेगी, ये सर्किल है तो यहाँ तक ये रेडियस है, ये आर है, ये भी आर है, तो ये रेडियस है, रेडियस जीरो से लेकर थ्री तक ही रहने वाली है। नेक्स्ट हमें चाहिए होता है क्या, थीटा। थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जाएगी, थीटा अगर ये यहाँ से मैं शुरू करूं, मैंने कोई स्ट्रिप ली, थीटा को मैं यहाँ से इसको घुमाना शुरू करूँगा, कहाँ तक जाऊँगा, कहाँ तक जाऊँगा, जो मेरी जहाँ तक मेरे से शेप बनेगी यहाँ तक, तो यहाँ तक मुझे घुमा के लाना पड़ेगा, जीरो से लेकर पूरा पूरा राउंड, वो जीरो से लेकर कहाँ तक पूरा राउंड यानी टू पाई तक, जब जाके मेरा सर्किल कंप्लीट होगा। नेक्स्ट जेड की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जाएगी, जेड हमें गिवन है जीरो से लेकर जेड इक्वल्स टू जीरो, यहाँ से लेकर z equals to nine minus x square minus y square, z equals to zero to कहाँ तक nine minus x square minus y square. तो हमें लिमिट्स पता चल, पता चल चुकी हैं और सब्स्टिट्यूशन हमें पता ही है क्या क्या पुट करने रहते हैं। X is equals to r cos theta, y is equals to r sine theta, z equals to z put करते हैं, d x d y d z की जगह पुट करते हैं r d r d theta और डी जेड। तो इसे इसमें पुट कर देंगे। मगर यहाँ पे एक बात ध्यान देनी है, अगर हम इसको पहले पुट कर देंगे then are की लिमिट आएगी पहले, तो हम क्या करते हैं इसको यहाँ पे और लगा के लिखते हैं, तो यहाँ पे अब इसका ऑर्डर चेंज कर लो, क्या कर लो, आर पहले डी जेड लिख लो, then उसके बाद डी आर डी थीटा, क्योंकि हमें देखो जेड हमारा वेरिएबल है, जो वेरिएबल है उसको पहले रखना है, उसके बाद जो कांस्टेंट है चाहे पहले थीटा रख लो then are रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो वेरिएबल है वो पहले आएगा। तो integral जो हमारा कितना आ गया, जो गिवन है x square plus y square d x d y d z, I is equal to, यहाँ पर लिमिट लगाओ, x square plus y square की वैल्यू कितनी है, x square plus y square, ये वाला नहीं लगा देना x square plus y square, ठीक है, कभी यहाँ पे यहाँ पे नाइन लिख दो डायरेक्ट। यहाँ पे अभी ये वेरिएबल का काम कर रहा है, x square plus y square कितना आएगा, यहाँ पे इन दोनों कैलकुलेट करेंगे, x square plus y square होता आर स्क्वायर के इक्वल, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम आर स्क्वायर. अभी यहाँ पे ये वेरिएबल है, ये कांस्टेंट वैल्यू लगा दो आर स्क्वायर, तो डी एक्स डी वाई की जगह कितना आ जाएगा r d z d r d theta. R हम यहाँ पे पहले जेड है, जेड कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, जीरो से लेके कहाँ तक, nine minus x square minus y square, nine minus x square minus y square, then r, r हमारा जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा, थ्री तक, और थीटा जीरो से लेके टू पाई तक। इसको इंटीग्रेट कर दो, पहले जेड के रेस्पेक्ट में करना, जेड के रेस्पेक्ट में करेंगे आर तो कांस्टेंट रहेगा, zero to two pi, r zero से लेकर थ्री तक जाएगा, ये आर क्यूब आ गया वो तो कांस्टेंट है, वन का जेड है नहीं तो वन का कितना हो जाएगा जेड, जीरो से लेकर कहाँ तक nine minus x square minus y square, कितना आ गया ये, सॉरी अभी ये एक सेकेंड हमने मिस्टेक कर दी है यहाँ पे, यहाँ पे लिमिट देखो, जब यहाँ पर आर थीटा में चेंज हो गई लिमिट तो ये कितना हो जाएगा nine minus x square plus y square लिख लूँ मैं इसको, x square plus y square की जगह कितना है आर स्क्वायर, तो ये नाइन माइनस आर स्क्वायर रहेगा, नाइन माइनस आर स्क्वायर, ठीक है। तो इसको बस लिमिट लगाओ, यहाँ पे कितना आ जाएगा zero to two pi, r equals to zero से लेकर थ्री, आर का क्यूब, तो ये कितना हो जाएगा nine minus r square minus zero, उसे लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे d r d theta, d r d theta अंदर मल्टीप्लाई करो, थीटा इक्वल्स टू जीरो से two pi, r equals to zero से थ्री, ये कितना हो जाएगा nine r cube minus r की power five d r d theta. I equals to कितना आया, थीटा इक्वल्स टू जीरो से टू पाई, इसको इंटीग्रेट करो, आर क्यूब का हो जाए आर की पावर फोर और ये हो जाए आर की power six upon six, zero से लेकर थ्री तक डी थीटा। देखो यहाँ थीटा तो आने वाला नहीं है, थीटा के रेस्पेक्ट में भी डायरेक्ट कर दो यहीं पे, वो हो जाएगा केवल थीटा जीरो से टू पाई, ये कितनी बची limit nine by four, three की पावर फोर माइनस थ्री की पावर सिक्स अपॉन सिक्स, बाकी का जीरो लगाऊंगा तो जीरो हो जाएगा, उसे लगाने की जरूरत नहीं है। ये कितना हो चाहिए टू पाई माइनस जीरो यानी two pi, nine by four three की पावर फोर यानी एट्टी वन, और इसको क्या लिख सकता हूँ मैं थ्री की पावर, देखो मैं इसको थोड़ा ऐसे लिख ले रहा हूँ, थ्री की पावर सिक्स को मैं क्या लिख रहा हूँ थ्री की पावर थ्री इंटू, या ऐसे लिख लो थ्री की पावर से थ्री की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री, ठीक है, थ्री की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री यानी twenty seven into twenty seven लिख लूँ मैं इसको। तो यहाँ से थ्री से ये नाइन कैंसिल, ये two times cancel, I equals to कितना आ गया टू पाई। मैं क्या कॉमन ले रहा हूँ ट्वेंटी सेवन कॉमन ले रहा हूँ एक तो, और क्या ये दोनों नाइन है, नाइन को कॉमन ले ले रहा हूँ, नीचे फोर और टू है तो वहाँ से टू कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ नाइन कॉमन ले लेगा, एट्टी वन में से ट्वेंटी सेवन कॉमन जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा थ्री, फोर, यहाँ से फोर में से टू कॉमन जाएगा कितना बचेगा टू, नाइन भी कॉमन जा चुका है, ट्वेंटी सेवन भी वन, टू भी, तो यहाँ कितना बचा वन, टू से ये टू कैंसिल, ट्वेंटी सेवन की नाइन में मल्टीप्लाई करो कितना आएगा नौ सत्तर तिरसठ, नौ दूनी अठारह और छः चौबीस इंटू ये बचा वन, ये बचा टू, तो आई इक्वल्स टू कितना आ चुका हमारा two forty three pi upon two, ठीक है। ये integral की, की नेट वैल्यू आ चुकी है कंप्लीट, ये integral की वैल्यू आ चुकी है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आएगा इस टाइप से करना। इस वीडियो में इतना ही और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।